My dear students, तो पहले के सेगमेंट में हमने पढ़ा प्रेजेंट के चारों फॉर्म, प्रेजेंट टेंस के चारों फॉर्म, यानी present simple, present continuous, present perfect and present perfect continuous. ठीक है, तो उसमें हमने क्या पढ़ा था? I go, okay, I am going, I have gone, I have been going, या he goes, he is going, he has gone, he has been going, ये पढ़ा। ठीक है, अब हम लोग पढ़ते हैं वेंट यानी चला गया, जम्प्ड, इस वर्ब फॉर्म का अब हम लोग पढ़ते हैं यूसेज, यानी कि अब रिसेंट पास्ट पढ़ते हैं। अच्छा, इसमें कन्फ्यूजन होता है कि प्रेजेंट परफेक्ट और Past Simple में बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, यहाँ तक कि कुछ टीचर्स भी कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे मैंने नाश्ता किया है और मैंने नाश्ता किया, तो इसको आप ध्यान से लगाएंगे। अभी अभी जो रिसेंट पास्ट में बात बीत गई है, ख़त्म हो गया है, ठीक है, ख़त्म हो गया यानी ख़त्म हो चुका, ख़त्म हो गया है, अगर इफेक्ट बाकी है, मैंने नाश्ता किया यानी कि पेट में है तो किया है, प्रेजेंट परफेक्ट ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और मैंने नाश्ता किया यानी फिर थोड़ी भूख लग गई, तो इस फीलिंग के साथ ये टेंस चेंज हो जाता है। तो और अक्सर इसमें इसके जो निगेटिव फॉर्म होते हैं, उस नेगेटिव फॉर्म में अक्सर बच्चे गलती करते हैं। मैं इवेलुएशन जब करने जाता हूँ कॉपीज़ का 7 8 9 10 11 12 वगैरह में, तो क्या गलती पाता हूँ जानते हैं कि जैसे the king didn't go के जगह went, the king didn't went to the forest, the king didn't gone to the forest, ऐसे लिखते हैं। तो इसी के लिए मैं लाया हूँ ड्रिल्स, ताकि आपके जबान पे ये टेंस आ जाए और इस ड्रिल्स को मेरे साथ दोहराएंगे, नहाते धोते खाते पीते चलते साइकिल चलाते खेलते आप इसको मन में दोहराते रहें, सोने से पहले एक बार सुन लें रोज़, तो आपके जबान पे ये टेंस आ जाएगा, जिससे आप इसको कभी नहीं भूलेंगे। क्योंकि ताहे तिहे रहा है रही है से अगर हम सीखते हैं ट्रेडिशनल मेथड में, और subject plus did plus V one, तो ऐसे स्ट्रक्चर सोचते सोचते ही डिलीवरी में देर हो जाता है। इसलिए मैंने ये आपका ड्रिल्स बना दिया है ताकि ड्रिल से आप जल्दी बोल पाएँ। थिंकिंग इन इंग्लिश का जो प्रोसेसिंग लेट होता था ट्रांसलेशन मेथड पे, उसको कम्युनिकेटिव करने के लिए ये बात मैं लाया। तो चलिए आ जाते हैं टॉपिक पर। तो ड्रिल्स क्या है, चलिए दोहराते हैं। आई के साथ करते हैं, ठीक है, पिछले टेंस में हम ही के साथ कर रहे थे, किसी के साथ भी कर सकते हैं क्योंकि इसमें वर्ब फॉर्म सबके साथ वैसा ही लगता है, इसलिए I we he she it या किसी नाम के साथ भी अगर वेंट लगा रहे तो वेंट ही लगेगा, ठीक है, जंप्ड लगा रहे तो जंप्ड ही लगेगा। तो चलो ड्रिल शुरू करते हैं, मेरे साथ बोलेंगे आप भी, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको बोर्ड पे ये दिखेगा स्क्रीन पे, और आप इसके साथ साथ दोहरा सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं और फिर मेरे साथ दोहरा भी सकते हैं मेरे साउंड के साथ, ठीक है। तो I went, I didn't go, did I go, didn't I go, where did I go, I went, didn't I, यानी पहला निगेटिव आई, पहला positive I went, I didn't go, दूसरा नेगेटिव, तीसरा did I गो, क्या मैं गया, Didn't I go, did I not, दोनों क्वेश्चन भी निगेटिव भी। क्या मैं नहीं गया? वेयर डिड आई गो, मैं कहाँ गया? या वाई डिड आई गो, या how did I go, W H question वाला। और फिर आई वेंट, मैं गया, डिडंट आई ना, यानी क्या नहीं, मैं गया ना, तुमने चॉकलेट खाया ना। You deliberated chocolate, deliberate chocolate क्या कहते हैं ना, ऐसे खाते हैं, इसलिए मैंने ईट नहीं लगाया। हम लोग डेलिबरेट करते हैं ज़्यादातर चॉकलेट को, यानी घोल घोल के रस पीते हैं। You deliberated chocolate didn't you, तो इसको याद रखेंगे। आई वेंट, अब चलो स्पीडली बोलते हैं। I went, I didn't go, did I go, didn't I go, where did I go, I went, didn't I. मजा आया ना? चलिए बोलते हैं आगे फिर। I was going, I was not going, continuous. Was I going, wasn't I going, where was I going, I was going, wasn't I, yes, ठीक है। अब परफेक्ट में आ जाते हैं, तो परफेक्ट में कैसे बोलेंगे? I had gone, I hadn't gone, had I gone, hadn't I gone, where had I gone, I had gone, hadn't I, ठीक है, ऐसे परफेक्ट में बोलेंगे। परफेक्ट के बाद perfect continuous, I had been going, I had not been going, had I been going, hadn't I been going, where had I been going, I had been going, hadn't I been. मजा आ रहा है ना बोलने में? अब मान लो आप साइकिल चला रहे हैं, आप बोल रहे हैं I went, I didn't go, did I go, didn't I go, where did I go, I went, didn't I. नहा रहे हैं, I am, है, अब उसी को नहा रहे हैं ना, उसी एक्शन को बोल लो, जो काम करे उसी एक्शन को बोल लो, ठीक है। जैसे मैं नहा रहा था, ठीक है, पास्ट में चूँकि बोल रहे हैं तो I was taking bath, I was not taking bath, was I taking bath, wasn't I taking bath, where was I taking bath, I was taking bath, wasn't I. तो इस ड्रिल्स को आप यहाँ स्क्रीन से स्क्रीनशॉट ले लेना या वीडियो को रोक करके रिवाइंड करके या सुन के मेरे साथ बोलना, ठीक है। तो आपका बहुत अच्छा ये टेंस होने वाला है। Thank you very much. फिर मैं आपको फ्यूचर का ड्रिल्स बता दूंगा। तो अगर एक एक को उठा के लास्ट में रिकैप करा दूं तो क्या होगा? I went, मैं गया, I was going, मैं जा रहा था, I had gone, मैं जा चुका था, I had been going, मैं जाता रहा था। इसमें आप टाइम के साथ लगा सकते हैं और भी ड्यूरेशंस यानी टाइम कि कब से जा रहा था, 2007 से, 2010 से, 2020 से, ऐसे। Thank you very much, keep watching Anglo Dictu. अच्छा लगा आपको तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों को। Thank you.